Hello friends, welcome back to my YouTube channel super stitching. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से एक ही कट में डिज़ाइनर नेट बेल स्लीव्स की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये हमारे ब्लाउज का बैक पार्ट है और इसका लिंक मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और फ्रेंड्स, इसका कटिंग स्टिचिंग मैंने दोनों बताया है और इसका ये Front part है, इसका भी लिंक मैं दे दूंगी। और आप मेरे चैनल पर जाकर देखिए, मैंने बहुत सारे डिज़ाइन डाले हैं। तो फ्रेंड्स, हमें इस, इस स्लीव्स की कटिंग करने के लिए सबसे पहले आर्म होल की नाप की ज़रूरत होती है। तो यहाँ देखिए, आर्म होल साढ़े सात इंच है। फिटिंग तक के ही निशान तक आपको आर्म होल का नाप लेना है। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले पेपर पर कटिंग करना है और यहाँ मैं स्लीव्स की लेंथ ले रही हूँ पंद्रह इंच। आप अपने अकॉर्डिंग एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं। और यहाँ देखिए, साढ़े सात इंच पर निशान लगा देना है, यानी कि जितना आर्म होल है उतना पर निशान लगा देना है। तो अब यहाँ से देखिए, साढ़े तीन इंच पर यहाँ से ऐसे नीचे की तरफ से निशान लगा देना है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, यहाँ से फिर से दो इंच पे एक्स्ट्रा ये मार्जिन है, यहाँ से दो इंच पर निशान लगा देना है और ऐसे निशान को सीधा कर लेना है। और ये देखिए, फिर पूरे निशान को सीधा कर लेना है। अब यहाँ से जितना आपका कोहनी हो उतना ले लें अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ मैं साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा रही हूँ और फिर यहाँ से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है आपको और इन दोनों निशान को सीधा कर लेना है। मार्जिन के और फिटिंग के निशान को ऐसे सीधा कर लेना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ऐसे निशान लग गया है। और फिर ऊपर से आर्म होल के लिए आपको ऐसे स्केल से ऐसे सीधा एक निशान लगा देना है। और यहाँ देखिए, ऐसे शेप आपको बना लेना है, या फिर आप अपने कटिंग जैसे भी स्लीव्स की कटिंग करते हैं वैसे कट कर लें। और फ्रेंड्स, यहाँ नीचे की तरफ से पाँच इंच पे निशान लगा लेना है, क्योंकि यहीं से बेल स्लीव्स का डिज़ाइन बनेगा। तो यहाँ देखिए, यहाँ ऐसे गेदर्स पड़ेंगे, यानी चुनट भी पड़ेगा। तो स्टिचिंग करते समय मैं आपको डिटेल से बताऊंगी। तो यहाँ देखिए, इसे अब कट कर लेना है। तो ये देखिए, नॉर्मल स्लीव्स की तरह इसे कट करना होता है। और यहाँ देखिए, जो Front part की कटिंग होती है, हाफ इंच का मार्जिन देते हुए उसे कट कर लेना है। तो अब देखिए, इसे हम नेट के फैब्रिक पे भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए, नेट के फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रख लेना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड करके रखा है फैब्रिक को। अब यहाँ देखिए, ऐसे पेपर को रख लेना है। और फ्रेंड, इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक लगता है क्योंकि यहाँ पे चुनट डालने हैं इसलिए। तो यहाँ देखिए, मैं पाँच इंच यहाँ एक्स्ट्रा फैब्रिक ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, जितना ज़्यादा लेंगे उतना अच्छा लुक आएगा। तो यहाँ देखिए, मैंने पाँच इंच एक्स्ट्रा लिया है। ऐसे पेपर को रख के कट कर लें। बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स, एकदम आसान तरीके से बन जाता है। और आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक या फिर अलग से कोई कटिंग नहीं करना पड़ता है, ऐसे में एक ही में पूरा कटिंग हो जाती है। तो यहाँ देखिए, ये मैंने कट कर लिया है और यहाँ जो भी निशान है इसे यहाँ एक एक कट लगा दें ताकि ये बराबर से निशान बना रहे।
और फ्रेंड्स, इसमें आपको अलग से बेल स्लीव्स या जो भी उसे कट नहीं करना है, इसमें सब अटैच है और बहुत ही अलग लुक और यूनिक लुक देता है। तो यहाँ देखिए, ऐसे यहाँ पे नीचे ऐसे इलास्टिक लगाना है। तो अब हम इसकी कटिंग हो गई है, अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ ऊपर की तरफ से आर्म होल की तरफ से हाफ इंच का मार्जिन दे के ऐसे सिलाई लगा लेनी है। इसमें हम लोग गेदर्स डालेंगे। गेदर्स डालना बहुत ही आसान है। आप चाहते हैं तो अगर गेदर्स डालने में दिक्कत हो रही है तो बीच में बस आप पाँच छः चुनट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ऐसे सिलाई लगा के और एक धागे को, यानी जो दो धागा रहता है उसमें से एक धागे को बस पकड़ के ऐसे हल्का हल्का खींचना है। इससे बहुत ही आसानी से गेदर्स पड़ जाते हैं। ये देखिए, ऐसे आपको खींचते जाना है और इसे हाथों की सहायता से एकदम बराबर से ऐसे बना लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फिर पेपर की जो कटिंग हुई थी उसे रख के नापना है कि उसके बराबर हो गया है कि नहीं। अगर कम है तो बढ़ा लेना है और अगर ज़्यादा है तो चुनटे और थोड़ा बना लेनी है। तो यहाँ देखिए, फिर मैंने चुनटे ऐसे बढ़ा के ऐसे बना लिया है। तो देखिए, ये मेरा एकदम परफेक्ट पेपर के अनुसार ही बना है। तो ये देखिए, जो आर्म होल की तरफ से मेरा एकदम फिटिंग सही आया है। अब देखिए, नीचे की तरफ से जो पाँच इंच पे निशान लगाया गया था, ये देखिए जो पाँच इंच पे निशान लगा था, यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसको ऐसे देखिए, ऐसे दो फोल्ड करके यहाँ पे देखिए ऐसे फोल्ड कर लेना है और ऐसे डबल फोल्ड करके ही आपको ये इलास्टिक के सेम उसके बराबर ही कट कर लेना है। तो यहाँ ध्यान रहे फ्रेंड्स, हाफ ही लेना, यानी जितना आपका कटिंग हुआ है इसको फोल्ड कर लीजिए और उतना इलास्टिक ले लीजिए, तो ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और फ्रेंड्स, यहाँ देखिए पाँच इंच पे निशान लगा के जो पहले ऑलरेडी निशान लगाया गया है उसी पे ऐसे इलास्टिक को रख लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास इलास्टिक नहीं है तो आप बहुत ही आसानी से तब भी बना सकते हैं कि ऐसे सेम जैसे ऊपर गेदर्स पड़ा है, सेम यहाँ भी गेदर्स डाल के सेम उसी तरह आप खींच लेंगे एक धागे को पकड़ के, तो सेम उसी तरह ये डिज़ाइन बन जाएगा अगर इलास्टिक ना हो तो। और अगर इलास्टिक है तो और ही अच्छा से बन जाएगा। तो यहाँ देखिए, ऐसे इलास्टिक को खींच खींच के ही सिलाई लगानी है। यहाँ देखिए, यानी इसके हाफ में हम लोग कटिंग किए थे इलास्टिक की, तो ये आधा इलास्टिक आपको पूरे फैब्रिक में ये लगा देनी है। उसी अनुसार आपको खींच खींच के इलास्टिक लगानी है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं इस तरह ही खींच रही हूँ, खींच खींच के ही इलास्टिक को लगा रही हूँ, तो ये अपने आप चुनटे बनते जाएंगी एकदम आसान तरीके से।
तो यहाँ देखिए ये आसानी से पूरे फैब्रिक में लग जाएगा, जितना आधा यानी जितना फैब्रिक है उसका आधा ही कट करना है इलास्टिक को। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स एकदम आसानी से ये बन गया। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन ये आ जाता है। तो अब देखिए फ्रेंड्स अब हम इलास्टिक के ऊपर ये फैब्रिक लगाएंगे ताकि इलास्टिक दिखे ना। तो डेढ़ इंच का ये मैंने साटन के फैब्रिक पर पट्टी कट कर ली है और इसे ऐसे फोल्ड करके एक सिलाई लगा देनी है। तो ये फ्रेंड्स ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और ये देखिए ऐसे मैंने सिलाई लगा दिया है। अब इसे किसी नुकीली चीज़ से या सुई के सहायता से जैसे डोरी पलटते हैं सेम उसी तरह इसे पलट लेना है। तो ये देखिए मैंने इसे ऐसे पलट लिया है। तो ये देखिए एकदम पट्टी ये बनके तैयार हो जाती है, थोड़ी सी चौड़ी डोरी ये बनती है। तो यहाँ देखिए इसके ऊपर ऐसे सेम रख के इस सिलाई दोनों तरफ से यानी दोनों कॉर्नर पर सिलाई लगा देनी है ताकि बिल्कुल भी जो इलास्टिक है वो दिखे ना। तो यहाँ देखिए पहले मैं एक साइड से कॉर्नर पर सिलाई लगा दूंगी, फिर यहाँ दूसरी साइड से भी कॉर्नर पर सिलाई लगा देना है। एकदम इसे कॉर्नर पर ही सिलाई लगानी है। तो यहाँ देखिए अब फिर इस साइड से भी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बनने से आपको अलग से बेल्स की कटिंग नहीं करना पड़ता है या फिर बेल स्लीव्स की कटिंग में ऊपर की जो कटिंग होती है वो अलग होती है, नीचे की जो कटिंग होती है वो अलग होती है, तो उसमें ज़्यादा दिक्कत होता है। और ऐसे बनाने से आपका एकदम नया लुक भी आता है और थोड़ा अलग भी दिखता है। तो काफ़ी इजीली ये बन भी जाता है, सबसे बड़ी बात है आसान तरीके से। तो यहाँ देखिए ऐसे फोल्ड करके आपको सेट कर लेना है और फिर जो पेपर पर कटिंग होती उसके अकॉर्डिंग रख के आपको उसके बराबर देखना है कि बराबर है कि नहीं। तो यहाँ देखिए मैंने पूरा परफेक्ट ऐसे बनाया है। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स यहाँ कॉर्नर पे आपको पीको या इंटरलॉक या फिर ऐसे फोल्ड करके आप सिलाई भी लगा सकते हैं मशीन के सहायता से इजीली, जैसे आपको अकॉर्डिंग सुविधा हो। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पट्टी तैयार कर ली है और यहाँ आप चाहते हैं तो उल्टे साइड भी यहाँ ऐसे सेम पट्टी तैयार करके ऊपर से स्टिच कर सकते हैं ताकि दोनों तरफ इलास्टिक दिखे ना। लेकिन मैंने बस ऊपर के साइड ही इलास्टिक के ऊपर पट्टी लगाया है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स अब हम इसे दोनों बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के कंधे कंधे को ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ देखिए स्लीव्स को अटैच करेंगे। यहाँ देखिए सबसे पहले बीच में मार्क करके ऐसे बीच में स्लीव्स को रख के ऐसे सिलाई लगा देंगे। और फ्रेंड्स इन सभी का मैंने ट्यूटोरियल दिया है, कटिंग स्टिचिंग बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट सभी का, तो उसे जाकर आप ज़रूर चेकआउट करिएगा फ्रेंड्स। यहाँ फिर साइड से भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ आप देखिए फ्रेंड्स कितना ही आसानी से ये स्लीव्स बनके तैयार हो जाता है, अलग से कोई भी कटिंग नहीं करना पड़ता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये रहा मेरा फाइनल लुक। और इस ब्लाउज़ का जितना भी पार्ट है मैंने सभी कटिंग स्टिचिंग पूरा ट्यूटोरियल दिया है, उसे जाकर ज़रूर चेकआउट करिएगा। और फ्रेंड्स मैंने अपने चैनल पे एक से एक डिजाइनर स्लीव्स लेटेस्ट मॉडल की कटिंग स्टिचिंग बताया, उसे जाकर जरूर देखिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।